लेटनेंट जर्नल आसिम मुनी, डी जी आईसाई मुकरर, लेटनेंट जर्नल नदीम जकी, कोर कमांडर मंगला, लेटनेंट जर्नल शाहीन मधर, कोर कमांडर पिशावर, और लेटनेंट जर्नल अब्दुल अजीज, मिलिटरी सेकेटरी जी एच क्यू तायनाद डॉलर पहलवान, रुप्या हलकान इंटर बैंक में मजीद 36 पैसे महंगा 134 रुपे में ट्रेडिंग, स्टॉक मारकेट में भी मंदी का रोहजान रोकर्स परेशान आजी पंजाब के तबातले पर पाबंदी का इतलाख नहीं होता तकरुरी मौतल करने का नोटिफिकेशन वापिस लिया जाए काबिना धिवियन का इलेक्शन कमिशन से मुतालपा अपना घर मन्तूबा, वजीर आजमाच एलान करेंगे पालिट प्रोजेक्ट के लिए हर सूबे में एक जिले का इंतखाब किया जाएगा नाद्रा की मदद से तैयाल फॉर्म ममूली केमत पर दस्याब होगा ओपोजीशन की रेकोजीशन, गामी इसमली का इजलास 17 अक्टूबर को तलफ शेहबाश शरीफ की गिरफतारी पर इस्लामबाद और लाहोर में एवानों के बाहर एतजाच का प्रोग्रेम नून लीग की फीबल्स पार्टी को भी शिरकत की दावत ओपोजीशन लीजर की गिरफतारी दरुस एकदाम नहीं वजीर आजम हाउस को युनिवरसिटी बनाने और भेंसे और गाड़िया निलाम करने से मौईशर ठीक नहीं होगी खुशीद शाह का सक्कर में तक्रीब से खिताब आमदन से जाइद असासे बनाने का इल्जाम सल्मान शहवास की आज नैब लाहर आफिस में तलबी वकला से मुशावरत तफ्तीशी टीम से मुकमल ताव उनका फैसला अलजीजिया स्टील मिल रेफरेंस नवासरी पहतसाब अदालत में पेश वकील खाजा हारिस की तफ्तीशी अफ़र में बूब आलम पर जिराख मुकमल समात कल तक मुलतवी पीटी आई राहनुमा उस्मान डार वजिर आजम यूथ प्रोग्रेम के चेर्मन ताइनाद साविक दोरे हुकुमत की लैप्टाप स्कीम में मुबायना करप्शन के आउडिट का ऐलान मटी पीए सो 37 लाग रुपे तनफ़ा क्यों ले रहे हैं नैप से पगार और मराद की रिपोर्ट तलब हालाद खराब हैं लोग महगाई से परेशान है जॉलर देखें कहा जा रहा है चीज़ जस्टिस के रिमार्स मॉनी लॉंडरिंग केस की तेखिकात में तेजी सरबराह ओमने ग्रुप के कराची में आफिस पर चापा अमले से पूछकच आहम दस्ताविजात तहवील में ले ली गई अन्वर मचीज तबियत खराब होने पर قामी इदारा बराए अमरासे खल्प मन्तकिल FIA का स्याल कोट में करंसी एक्स्चेंज पर चापा डॉलर की स्मगलिंग में मुलविस तीन अफराग गिरफतार लाखों रुपे की मुल्की और गेर मुल्की करंसी बरामद अजाहमत पर पकड़ धकड़ चिने ओट में एहमद नगर और चूंगी चॉफ पर सर्विस टेशन और मार्किट्स में स्मार लालिया में 200 कनाल अराजी वाकुजार सॉलिड वेस्ट मैनिश्मेंट कंपनी में 45 सरब रुपे का फ्रॉण मौमला लाहॉर हाई कोट पहुंच गया दुनिया न्यूस के तहल का खेज इनकशाफ पर पेटिशन डायट नैप को कारवाई हुक्म जारी किया जाए दरपास में मौके मंचा बम और चारों बेटों के शनाफ्ती कार्ट नादरा से ब्लॉक कराने का हुक्म लाहॉर की खुसूसी अदालत में LDA टीम पर हमला केस की समाथ पांचों के नाकाबल जमानत वारंट गिर अफ़तारी दोबारा जारी बेरुने मुल्क से तालीम याफ़ता डॉक्टर्स को प्रैक्टिस की अजाज़त लाहॉर हाई कोट ने तहरीरी फैसलाद जारी कर दिया थर में गजाई किलत और वाबाई अमरा सिवल अस्पताल मिठ्छी में मजीद दो बच्चे जांबहब 24 जिर एलाज सी एन जी के दाम बढ़ते ही अवाम की जिंदगी हराम कराची वालों के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तमाल करना भी मुश्किल बस मालिकान ले किराए बढ़ा दिये रिक्षा और टेक्सी वालों की भी मनमाने चपली कबाप में रिवायती मसालों का तड़का जो खाए उंगलियां चाटता रह जाए कराची की चाफ वैसल कॉलूनी में चाटोरों के लिए खाबों का इंतिजाम कराची की गर्मी में आप से नर्मी दज्जा हरारत में कमी का इमकान अगले माँ से शहर काइब का मौसम तब्दील होने की पेशकोई तर्जमान सुप्रीम कोट की मुदायत में एक हफ़ता पहले मुकदमा दर्च किया गया था आपको बताएं कि फैसल रजा आबदी ने चीफ जस्टिस के खिराफ नाजेबा अलफास इस्तमाल किये थे आपको बताते चलें के फैसल रजा आबदी ने चीफ जस्टिस के खिलाफ नाजेबा इलफा रजा आबदी को सुप्रिम कोट के बाहर से गिरफतार कर लिया गया है इसी पे बात करेंगे हमारे नुमाइंडे कमरल मुनवर हमारे सद्बादी है कमरा अगा कीजेगा सुप्रिम कोट के बाहर से गिरफतार हुए है फैसल रजा आबदी जी बिलकुल साविक सैनेटर फैसल रजा आबदी को आज वो क्योंकि उनके केस की समात थी जैसे ही वो बाहर निकले अपने भाई के हमरा थे तो उनको गिरफतार कर लिया गया है जबकि उनके भाई का में मौकफ है कि उनकी बेल जो थी वो कल तक थी इसलामबाद पुलिस का ये कहना है कि गुजशता राज जो है तैवन एटिया की दफात के तहत एक और मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था उस पर इनको गिरफतार किया गया है मैं आपको बताए जलू सुबा के वकि यहां पर जो सेक्यूरिटी थी वो मामूल से ज्यादा थी एसेच यो सेक्रिटेरियर जो है शबीर तनौली वोर उनके अमरा एस्पी सिटी जो है आमिर न्याजी वो यहां पर मुझूद थे उनकी सिर्फ इस गिरफतारी के लिए वो यहां पर आये थे उनका यह कहना था कि गुजशता रात एक F.I.R. दर्ज की गई है कि एक प्रोग्राम नश्र किया गया था वेब टीवी पर जिस पर तोहीने अदालत के हवाले से बहुत सरी बातें की गई थी उस पर एक और F.I.R. जो है वो दर्ज की गई है और उन दफाद में 7.8.A. की दफाद शामिल है जो बेल और बिलो फैंस नहीं है इसी वज़ा से इनकी गिरफतारी जो है वो आमल में लाई गई है और आप इनको थाना सेक्रीटेरिट में मुंतिकल कर दिया गया है कहा ही जा रहा है कि इनको आज ही जो है अदालत में पेश किया जाएगा और इनका रिमांड हासिल किया जाएगा क्योंकि स्टैवन एटिये और तो इनकी अदालत की दफाद जो है वो मुकदमे में शामिल है ठीक है आज ही इनकी पेश किया जाएगा अदालत में कमरल मुनवर हमें अपडेट कर रहे थे शुक्रिया आपका के मताबिक लेटिनेंट जेनरल नदीम जखी मंच को कोर कमांडर मंगला लेटिनेंट जेनरल शाहीन मजहर को कोर कमांडर पिशा वरताइनात कर दिया गया है लेटिनेंट जेनरल अजहर सालpower Regisick लेटिनेंट जेनरल वसीम अश्रियव आईजी आम्स और लेटिनेंट जेनरल अबडलाजीज मिलिटरी सेकरेटरी GHQ बना दिए गए लेटिनेंट जेनरल मुहम्मद अदनान वाइस चीफ आफ जेनरल स्टाफ ब्रावो के तोर पर खिद्मात अंजाम देते रहेंगे मुझूदा टी जी आईस आई लेटिनेंट जेनरल नवीद मुखतार 25 अक्टूबर को मुद्टे मुलाजमत पूरी करके रेटायर हो जाएंगे लेटिनेंट जेनरल आसे फेंट्री रेज्मेंट से है मुहम्मद अमरान दुनिया नियूज इसलाम अबाद ख़वर दें आपको स्टेबलिश्मेंट डिविजन ने लेक्शन कमिशन का आई जी पंजाब के तबातले के नोटिफिकेशन का हुकम मौतल करने के लिए चैलेंज कर दिया है तकर्रों तबातले पर पबंदी सिर्फ जिमनी इन्तिखाबात वाले हलकों तक मेहदूद है इसका इतलाग आई जी पॉलीस के तबातले पर नहीं होता अलेक्शन कमिशन आई जी पंजाब की तकर्री मौतल करने का नोटिफिकेशन वापस ले अगे बढ़ते वे आपको बताएं के रुपए की दुर्गत बनाने के बाद बिलाकिट डॉलर को करार आ गया जी हाँ इंटर बैंक में डॉलर 134 रुपए के गिट घूम रहा है जबके स्टॉक माकिट की अगर बात करें तो वहाँ पे सरमाया कारों का जोश आज फिर ठंडा पड़ गया और इंडेक्स फिर मनफी जोन में जा मेरे ख्याल है डॉलर वोलर टैल रहेगा इस जब तक के कोई डील नहीं हो जाती आइमेश से और इसमें फलक्टॉशन होती रहेंगी उपर भी जाएगा नीचे भी जाएगा बड़ा अनसर ट्रेंड रहेगा दूसरे जाने पाकिस्तान स्टॉक एक्स्चेंज में सरमायकर खराब होते माशी इशारियों से 6-5 का शिकार है इंटर्शेट बढ़ाने की बात हो रही है जो के मीडिया पे इस वक्ता आ रही है अखबारों में आ रही है कि डबल डिजिट पे जाने की बात है जो कंपनीज लेवरिज पे हैं जाहरे है उनकी कॉस्ट आफ विजिनस बहुत जादा बढ़ जाएगा पिर आगे चलके बिजली मेंगी होरी ये गैस मेंगी होरी जिसके विसे जो कंपनीज है इनकी प्रॉफटिविटिटी पे बहुत जादा एफ़िक्ट आएगा तो इसलिए सर्मायकारों में अदा मिस्ते काम परे जाता है अक्तसादी माहरीन का कहना है कि आने वाले डिर से दो साल माशी एतबार से काफी कठन है और ऐसे में हकुमत की जानब से बरवक फैसले नहीं लिये गए तो इस माशी भरान के भवर में सर्मायकार हो ये आम आदमी को भारी गायमत अदा करनी पड़ेगी तारिव गोरी दुनिया न्यूस कराची और अब बात करते हैं इस हागडार की जायदादों की निलामी के मौामले के जिसमें पेस्ट रप्त हुई है अकाउंट्स और रकूम की तफसिलात पंजाब हुकूमत के हवाले कर दी गई इस हागडार और कमपनिस के अकाउंट में पांच करोर तेरासी लाख रुपे मौचूद हैं के तीन प्रॉटों की खुर्की की तामीली रिपोर्ट एहतसाब अदालत में जमा करवा दी गई इसी पर बात कर लेते हैं हमारे सथ मौचूद है नमाएंद दुनिया नियूस आमिश सेदा बासी आमिर बताएगा क्या तफसिला सामने आई हैं जायदाद और अकाउंट्स की जी इस आगदार के खिलाफ असासर जात रेफरेंस की समात है तिससाब अदालत के जुएज मौचूद बशीर ने की इस मौचे पर नैप ने एक रिपोर्ट जमा करवाई है जिसमें बताया गया है कि जो प्रॉपटी इसको रखो चुकी थी और जिन से मुतालब के अदालत आउर भी कर चुकी थी उनकी तमाम जो तफसिलात हैं वो पंजाब हुकूमत के हावाले कर दी गई है पंजाब हुकूमत उन्हें ने इलाब करे या अपने पास रखे इस हवाले से रिपोर्ट जमा करवाईगी इसमें कहा गया है कि जो अकाउंट्स हैं उनके और उनकी कमपनियों के नाम उसमें पांच करोड़ द्यासी लाख रुपे मुझूद है जो गाडियां तह् Mobile में लेने का हुकम दिया गय था उसके हवाले से अदालब में नैप ने बताया कि उन्हें चछापा माडा ुसागडार की रहाइचवाप पर लेकिन गाडियां आपने अपडेट किया। पें वसूल की जाएंगी। वज़ियाजम इम्रान खान ने इसी हवाले से हाउसिंग टास्ट पोर्स का इजलास भी तलब कर लिया है। और शेबाद शरीफ की गिरफ़तारी का मौमला है जिस पे मुस्लिम्लिक गनून ने विफाक और पंजाब में इतजाजी प्रोग्राम का इलान कर दिया है। आपको बताएं कि आज पंजाब इसम्री और पार्लिमंट हाउस के बाहर अरकान का इजलास भी तलब कर लिया किया है। पाकिसान मुस्लिम्लिक डून ने अपने सदर शेबाद शरीफ की गिरफतारी के खिलाफ इतजाजी प्रोग्रेम का ईलान कर दिया। इस सलसले में साबग स्पीकर ऑ्यास सादिक ने अरकान पार्लिमंट का इजलास सपहर तीन बचे तलब कर लिया. अरकान काव्री और सैनेटरी का मुस्सरका इजलास पार्लिमेंट हाउस के गेट के नमबर एक के बाहर होगा इजलास में पार्टी अरकान को इतजाजी हिकमत अमरी के हवाले से ब्रीफ किया जाएगा उधर पंजाब इसमली के बाहर भी नून लीग के अरकान बैठक लगाएंगे इजलास की सदारत राना इकबाल करेंगे उपोजीशन के मुमकिना रदे अमल पर पंजाब हुकूमत और विफागी हुकूमत भी है तैयार आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने एहतजाज के लिए तैयारी मुकमल कर ली है पंजाब इसमली का मरकजी गेट खारदार तारे लगा कर बंद कर दिया गया पुलिस की भारी नफरी भी तायनात की गई है पंजाब इसमली का गेट नमबर दो भी नो गो एरिया बन गया है जबके पंजाब इसमली का गेट नमबर दो भी नो गो एरिया बन गया है आज उपोजिशन के जानिब से ऐलान किया गया कि कौम इसमली के बाहर और पंजाब इसमली के बाहर उपोजिशन जमाते अपनी बैठक लगाएंगी और अपना अहतजाज रेकार्ट कराएंगे शहबाश शरीफ की गिरफतारी पर और इसी से नमटने के लिए पंजाब खुमत की जानिफ से हिकमत अमली तयार की गई है मनाजर आप देख सकते हैं यह तयारी की गई है पंजाब ह्आरी की गई है पंजाब हुकूमत की जो हिक्मत अमली की बात आप मेरे सामने पीछे बिलकुल वाज़ा तोर पर देख सकते हैं कि तीन तैई जो है खारदार तार लगा दी गई है ये में गेट है पंजाब असमली का ये बिलकुल बंद कर दिया गया है कि कोई भी उपोजिशन रुकन ख़सुसान मुस्मली लिग नवास का जो है वो अंदर नहीं जा सकता जो कि तीन मेज़े का वक्त दिया गया है पाकसान मुस्मिली लिग नवास की जानिब से कि तमाम लोग यहां इकटी होंगे और उनका यह कहना था कि हम असम्बली की सीड़ियों के ओपर बैठेंगे और इजलास करेंगे लेकिन उसके बाद वजूद सीड़ियों तक तो पहुंचना बहुत मुश्किल दर किनार लेकिन यह जो खारदार तारे हैं इन्हीं को क्रॉस करना खासा मुश्किल हो जागा और अभी नफरी जो थी जब हम यहां पर खड़े आये थे सुबर कुछ 15 मिनट पहले तो नफरी य कब मुस्लिम लिंग नवास के लोग यहां पर आएं और वो उनको रोकें चुकर किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही आज़ ठीक है बहुत शुक्रिया बिर श्रीफ लाहर अरसलान रफिक भटी हमें अपड़ेट कर रहे थे अहम खबर दें आपको साविक वज़िर आजम नवाज शरीफ का वजारत दाखला से रापता नवाज शरीफ मर्यम और सफदर के नाम इसल से निकालने के लिए दर्खास तीनो रहनुमाओं ने चार अक्तूबर को वजारत दाखला को दर्खास जमा करवाई थी जराए ऐसा बताते हैं दर्खास पर जवाब ना आने के बाद दुबारा रापता किया गया है मजीद अफसिलाद जानेंगे नुमाइंदा दुनिया नियूस आबद मलिक से जी आबद मलिक आगा की जेगा वजारत दाखला से रापता किया है नवाज शरीफ ने जे बिल्कुल साबिक वजी आजम और मुस्मिन गनून के काईद मिया नुआज शरीफ ने वजारत दाखला को दर्खवास दी है कि उनका नाम वीसी आल से निकाला जाए जे बिल्कुल साबिक जाए बेरोने मुल्क सफर करना चाहते हैं इसलिए एसील से नाम निकाला जाए दर्खास में ये मौके फिर्याजम की जानिब से शुक्रिया अबितमलिक और अब जिक्र पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाहका जिन्होंने कहा है कि उपोजिशन लीडर की गिरफतारी दरुस्त एकदाम नहीं सक्कर में हाइकूट बार्स से खिताब करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि वजिर आजम हाउस को यूनिवरसिटी बनाने भेंसे और गाड़िया निलाम करने से माईशे ठीक नहीं होगी उन्होंने सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों का भी जिक्र किया इमरान कहता था कि मुझे आईमेफ में जाने से बहतर होगा कि में खुदकशी कर लूँ लोग हमारी मजाख उड़ाते हैं लोग सोशल मीडिया में कहते हैं मजाख उड़ाते हैं कि अमरान खान साथ, आप खुदकेशी वेनिस्टे को करना, कि तीन दिन सोगोगा, दो दिन छुटी होगी, पांच दिन याशी हो जाएगी, इस किसम की मदाखे आ रही है, कैबिनेट में सारी मुश्रफ की टीम है, पीटी आई की टीम नहीं है, को जो पीटी आई की सीनियर ल कि सक्कर में कौन से प्रापरटीज हैं जो शाथ साथ आपने कब्जे की है, या कौन सी बेंक है जिससे लोन लिया है, आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्तान के लागे मुजफराबाद में तजावसाथ के खिलाफ आपरेशन के दुरान जिले इंतजामिया को कब कब्जा माफिया के खिलाफ आपक्शन जारी। बार ये गोवर्मेंट की है जब कभी ज़रूरत पड़े तो रेडी वालों को हटा दें। पार्ट सो कनाल अराजी काबजीन से वागुजार कराई जा चुकी है।